Hi friends, welcome to Mybasickitchen. तो chicken biryani cooker में बनाने के लिए मैंने चावल भिगो के रख दिए हैं। उसके बाद मैंने एक कढ़ाई में तेल लिया है, उसमें डाले हैं स्लाइस किए हुए अनियंस यानी कि प्याज। आप इसे अच्छे से भून लें और हाँ, इस समय पे ध्यान रखें कि हर समय ये चलाते रहें। जब ही ये ऐसे ब्राउनिश कलर के हो जाएं तो आप इन्हें थ्री फोर्थ क्वांटिटी जो प्याज की है वो निकाल लेंगे, यानी कि तीन चौथाई प्याज आप निकाल लेंगे और एक चौथाई रहने देंगे। और अब उस तेल में मैंने डाल दिया लहसुन अदरक का पेस्ट और बस एक मिनट चलाने के बाद मैंने उसमें डाल दिए ये चिकन के पीसेस। हम इसे अच्छे से भुनने देंगे। ये देखिए, अब कुछ खड़े मसाले डाले हैं इसमें, दालचीनी है, लौंग है, छोटी इलायची और बड़ी इलायची, इन्हें भी अच्छे से भून लेंगे। अब बनाते हैं हमारा मिक्स। उसमें मैंने डाला है कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, थोड़ा सा नमक, बिरयानी मसाला। बिरयानी मसाला आपके पास ना हो तो गरम मसाला डालें और धनिया पाउडर। बस इन सबको मिक्स करके हमें हमारा जो चिकन जहाँ पे भुन रहा है कढ़ाई में उसमें ये सारे मसाले डालने होंगे। ये देखिए, ये चिकन काफ़ी अच्छे से भुनने लग गया है, ब्राउन स्पॉट्स आने लग गए हैं चिकन पे। बस अब यही राइट टाइम है कि हम इसमें अपना वो मसाला जो हमने बनाया है वो डाल देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे अच्छे से। ये देखिए, इस तरीके से आप इसे भूनते रहें। तकरीबन दस से पंद्रह मिनट हमें इसे भूनना है। और फिर मैंने इसमें डाल दी हैं दो हरी मिर्चें स्लिट करके। ऐसे ही करके आप इसे भूनते रहेंगे। और अब मैंने डाला है इसमें दही। मैंने तीन चौथाई कप दही लिया था, उसमें एक चम्मच चीनी मिला के फिर डाला है। ऐसा करने से दोस्तों ये बिल्कुल भी नहीं फटेगा और बहुत अच्छे से आपका एक रिच ग्रेवी टाइप तैयार कर देगा। ये देखिए, बस अब इसको पकने दें थोड़ी देर। तो ये जैसे ही तेल छोड़ देगा उसके बाद हम इसमें चावल डालेंगे। ये देखिए, बस अब हमने इसमें चावल ऐड कर दिए हैं हमारे। जिनमें मैंने भिगोया था वो पानी मैंने फेंक दिया था। उसके बाद पानी फेंकने के बाद सिर्फ चावल ऐड करे हैं। ये देखिए इस तरीके से दोस्तों। इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़े से धनिया के पत्ते और पुदीना के पत्ते। उसके बाद इसमें जाएगा पानी, एक कप और एक चौथाई कप मैंने इसमें पानी डाला। उसके बाद हम इसको हल्का सा मिक्स कर देंगे और फिर इसमें डालना है लेमन जूस यानी कि नींबू का रस, ये बहुत ज़रूरी है। फिर इसमें जाएंगे जो तले हुए अनियंस या प्याज हमने निकाल के रखे थे वो आप थोड़े से गार्निशिंग के लिए यानी सजावट के लिए भी बचा के रख लें। फिर मैंने इसमें डाला है नमक और बस इसको मिक्स करके हम कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे और एक सीटी आने तक इसको पका लेंगे। ये देखिए, तो ये हमारी pressure cooker वाली chicken biryani या chicken pulao जिसे आप कह सकते हैं वो तैयार है। ये खाने में बहुत ही लाजवाब लगता है। इसकी सबसे अच्छी बात ये है कि इसके राइस में यानी कि इसके चावल के हर दाने में आपको फ्लेवर मिलेगा और खाने में आपको स्वाद बहुत अच्छा लगेगा। तो दोस्तों ये मैंने सर्व करी है थोड़े से रायते के साथ। आपको कैसी लगी ज़रूर बताएं मुझे कमेंट सेक्शन में। और हाँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye and take care.